नमस्कार साथियों, cbvikal ITI guru में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप ITI कर चुके हैं और अगर अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आप अगर Railway से करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आरआरसी प्रयागराज के द्वारा अप्रेंटिस की वैकेंसी है, जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं। साथ में आपको ये भी बता दूंगा कि अगर आप जो है सरकारी से अप्रेंटिस करते हैं उसका तो सबसे बड़ा बेनिफिट क्या मिलता है, अगर आप Railway से करते हैं तो उसका बड़ा बेनिफिट क्या होता है। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि जो है अगर आप आरआरसी प्रयागराज अप्रेंटिस का जो है आवेदन करना चाहते हैं तो चलिए कैसे करते हैं उसको थोड़ा सा बता देते हैं। दोस्तों, अगर आपको आवेदन करना है तो आपको सरकारी रिजल्ट पर आ जाना है यहाँ पे, और इसके बाद जब नीचे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे आपको दिखाई देगा लेटेस्ट जॉब में, यहाँ पे दिखाई देगा तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे देखिए आरआरसी प्रयागराज अप्रेंटिस 2022। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद पूरी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसके नीचे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पे पूरा डिटेल आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि आरआरसी जो है Railway का, यहाँ पे आरआरसी जो एनसीआर का है, जो कि इलाहाबाद प्रयागराज के कुछ यहाँ पे अप्रेंटिस के पोस्ट दिए गए हैं। इसमें आप देख सकते हैं फीस वगैरह दे सकते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं अप्लीकेशन जो है 2 तारीख से आज से स्टार्ट हुआ है। लास्ट डेट इसकी जो है आपका यहाँ पे 1 अगस्त है, ठीक है, और फीस पेमेंट का भी 1 अगस्त है। अभी एग्ज़ाम डेट नोटिफाई सोन है। और वहीं पे अगर फीस की कैटेगरी बात करें तो जनरल ओबीसी का दे सकते हैं 100 रुपये है और एसटी एससी का जो है 0 रुपीज़ है यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे अगर एज की बात करें, सबसे बड़ी बात तो एज ही होती है। एज में देखिए 15 साल से लेकर 24 साल तक चौ-, 24 साल के लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। अगर पोस्ट की बात करें तो N C, N C R Prayagraj में अप्रेंटिस की जो पोस्ट है वहाँ पे देख सकते हैं कुल मिला के चार सोलह सौ चौंसठ पोस्ट हैं, सोलह सौ चौंसठ पोस्ट हैं। और यहीं पे देखिए वारियस ट्रेड में अप्रेंटिस में सोलह सौ चौंसठ पोस्ट में आपको टेंथ क्लास जो है और हाई स्कूल से मतलब टेंथ क्लास जो है आप, अ, 50% मार्क्स से जो है पास हो और ITI जो है NCVT सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। यहाँ पे देखिए लिखा है NCVT सर्टिफिकेट, ठीक है, ध्यान रखेंगे I T N C B T certificate आपके पास होना चाहिए, SCVT नहीं NCVT। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे इसके बाद जो है नीचे जाएंगे तो आपको डिवीज़न वाइज यहाँ पे इसको डिवाइड कर दिया गया है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे देखिए आरआरसी प्रयागराज में जो है यहाँ पे जो कि यहाँ पे टोटल डिवीज़न है मैकेनिकल डिपार्टमेंट में, यहाँ पे है टोटल तीन सौ चौंसठ पोस्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं टेक फिटर का 300 जो है तीन सबसे ज़्यादा पोस्ट यहाँ पे 335 है। फिर बिल्डर का है 13 पोस्ट है, कारपेंटर का 11 है और पेंटर का जो है 5 पोस्ट यहाँ पे दिए गए हैं। इसके बाद आप यहाँ पे नीचे आ जाएंगे तो जो है यहाँ पे इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में यहाँ पे तीन सौ उनतालीस पोस्ट है, इसमें फिटर का है 246 और टेक बिल्डर का जो है 9 पोस्ट है। और उसके बाद आर्मेचर बेंडर, बेंडर का है जो यहाँ पे सैंतालीस पोस्ट है, पेंटर का है 7 पोस्ट है। तो ऐसे ही आप यहाँ पे दिया गया है। कारपेंटर का है 5 पोस्ट और टेक क्रेन का दिया है 8 पोस्ट, मैकेनिकल जो है मशीनिस्ट का दिया है पंद्रह पोस्ट, इलेक्ट्रीशियन का दो पोस्ट यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे झांसी डिवीज़न का देख सकते हैं, यहाँ पे झांसी डिवीज़न का तो यहाँ पे फिटर का है दो सौ छियासी पोस्ट, मतलब फिटर, फिटर का जो है सबसे ज़्यादा पोस्ट इसमें दिया गया है। मशीनिस्ट का देख सकते हैं, मशीनिस्ट का जो यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे चौरासी पोस्ट है, कारपेंटर का ग्यारह पोस्ट है, बिल्डर का जो है ग्यारह पोस्ट है, इलेक्ट्रीशियन का यहाँ पे अट्ठासी पोस्ट इसमें जो है झांसी डिवीज़न में है। इसके बाद नीचे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पे झांसी डिवीज़न के जो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो है वर्कशॉप में यहाँ पे एक सौ पचासी पोस्ट है यहाँ पे दिया गया है, फिटर में पचासी पोस्ट है, इसको देख सकते हैं। इसके बाद नीचे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पे आगरा डिवीज़न का देख यहाँ पे देख सकते हैं, आगरा का दिया है। यहाँ पे फिटर इलेक्ट्रीशियन, फिटर यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन का सबसे ज़्यादा है एक सौ पच्चीस जो है पोस्ट है यहाँ पे एक सौ पच्चीस है, बिल्डर का पंद्रह है, मशीनिस्ट का पाँच है, कारपेंटर का पाँच है, पेंटर का जो है पाँच है, ठीक है, इस तरह से दिया गया है। अब इसको जो आवेदन करना है तो आप नीचे जाइए, आवेदन करने के लिए यहाँ पे दिया है अप्लाई ऑनलाइन, तो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। आपको बताते हैं कि जो है Railway से अप्रेंटिस करने का फ़ायदा क्या होता है और अगर करना चाहते हैं अप्रेंटिस तो सरकारी से करने क्या फ़ायदा, उसको भी थोड़ा सा समझा देते हैं क्या फ़ायदा होता है। दोस्तों सबसे पहले बात करें अगर सरकारी से अप्रेंटिस करने का, तो सबसे बड़ा बेनिफिट ये आपको ये होता है इसमें कि आपको इसमें एग्ज़ाम करा दिए जाते हैं। सबसे बड़ा दोस्तों बेनिफिट आपका यही होता है कि इसमें जो सरकारी से करते हैं, चाहे आप NTPC से करें, चाहे आप भेल से करें, चाहे जो है Railway से करते हैं, तो इसमें जो आपका एग्ज़ाम होता है, ये एग्ज़ाम आपका अच्छे खासा, मतलब कि जो जैसे ITI में आपने एग्ज़ाम दिया था वैसे को जो अप्रेंटिस करते हैं, एक साल अप्रेंटिस करने के बाद आपका एग्ज़ाम होता है और जो एग्ज़ाम जैसे ITI में होता है वैसे एग्ज़ाम आपको यहाँ भी अप्रेंटिस करने के बाद देना होता है। अब सरकारी से करने से सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि एग्ज़ाम अच्छे से हो जाता है, आपको सर्टिफिकेट मिल जाता है। जैसे आपको ITI की मार्कशीट मिलती है, सर्टिफिकेट मिलता है, वैसे ही आपको अप्रेंटिस करने के बाद जो है आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है जिसमें आपके नंबर वगैरह सबको ऐड होते हैं। अब यहाँ पे अगर प्राइवेट से करते हैं, अगर प्राइवेट से करते हैं तो प्राइवेट में बहुत कम चांस होता है कि आपका एग्ज़ाम हो जाए, ठीक है, एग्ज़ाम वगैरह होते नहीं हैं, पेपर छूट जाते हैं, तो पता नहीं चलता कब एग्ज़ाम होगा कब नहीं होगा। तो प्राइवेट में आप अप्रेंटिस तो कर लेते हैं, यहाँ पैसा थोड़ा ज़्यादा मिलता है, लेकिन अगर आप प्राइवेट से करते हैं तो वहाँ पे एग्ज़ाम वगैरह सही से हो नहीं पाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए अगर करिए तो अप्रेंटिस करिए सरकार से करिए, ताकि आपके पास जो सर्टिफिकेट आए वो प्रूफ हो, सही हो, ताकि आप उससे भविष्य में कहीं लगा सकें। ये सबसे बड़ा बेनिफिट यही है। अगर आप अप्रेंटिस कर लें प्राइवेट से या गवर्नमेंट से, आपके पास उसका सर्टिफिकेट मिला ही नहीं, मतलब कि उसमें जो है उसमें नंबर वगैरह सभी जो एक ओरिजिनल जो सर्टिफिकेट होता है वो मिला ही नहीं, तो उसका कोई बेनिफिट नहीं होता है अप्रेंटिस करने का। आपके पास अगर अप्रेंटिस, अप्रेंटिस कर लिए तो उसके पास आपके पास जो है डिग्री होनी चाहिए, मतलब अप्रेंटिस के सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी आपको वो पूरा माना जाएगा। अब थोड़ा बता देते हैं कि अगर आप Railway से करते हैं तो उसका बेनिफिट क्या होने वाला है। दोस्तों अगर आप Railway से अप्रेंटिस करते हैं और फिर भविष्य में Railway में जॉब करना चाहते हैं तो सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि अगर आप Railway से अप्रेंटिस कर लेते हैं तो उसमें जो है, इसमें जो है पाँच से दस परसेंट जो आपको छूट मिल जाता है। जैसे मान लो ग्रूप डी की पोस्ट आती है तो आपको जो है इसमें से पाँच से दस परसेंट जो है आपको इसमें छूट मिल जाता है अगर आप Railway से अप्रेंटिस किए हैं तो। जो अप्रेंटिस नहीं किए हैं Railway से, अगर वो अप्लाई करते हैं और आपने Railway से अप्रेंटिस किया है और आप अप्लाई करते हैं तो आपको एक थोड़ा सा फ़ायदा ये मिल जाता है कि आपका जो है पाँच से दस परसेंट जो है बेनिफिट छूट मिल जाता है, ताकि सिलेक्शन आपका अच्छे से हो जाए, क्योंकि आपने वहाँ से प्रैक्टिस किया है, प्रैक्टिकल कोर्स किया है, इसीलिए आपको वहाँ पे छूट मिलता है। तो यही सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि अगर कोई वैकेंसी आती है तो उसमें आपको बेनिफिट मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप करना चाहते हैं आरआरसी प्रयागराज से अप्रेंटिस तो कर सकते हैं। I hope कि आपको इन्फॉर्मेशन सही लगा हो। Thanks for watching.